अपनी शानदार कप्तानी से मुहाली टेस्ट जीतने के बाद कप्तान विराट कोहली को एक और काम्याबी मिली है जिहां कोहली ने अपनी धमाकेदार बल्ले बाजी से टेस्ट रैंकिंग में उपर की और छलांग लगाई है आईसे जी के और से जारी की गई टेस्ट बल्ले बाजो की वेश्विक रैंकिंग में भारतिय टेस्ट टीम के कप्तान विराट कोहली को तीसरा स्थान मिला है इस रैंकिंग में कोहली अब तक की सर्वशेष्ट रैंकिंग पर है आपको बता दे कि मोहाली टेस्ट मैच से पहले कोहली चौथे पायदान पर थे लेकिन मोहाली में उनकी खेली गई 62 और नाबाद 6 रन की पारी की वजह से विराट को एक पायदान का फायदा हुआ विराट कोहली के मोहाली टेस्ट के बाद 833 रेटिंग पॉइंट हो गए हैं जो की दूसरे नंबर पर काभी जिंगलैंड के जो रूट से महज 14 अंक पीछे हैं वही टेस्ट क्रिकेट में पहले नंबर पर आस्ट्रेलिया के बल्लेबाज स्टीफ स्मित हैं जबकि शीर शितस में कोहली के अलावा भारते खिलाडी चितेश्वर पुझा रहा हैं जो 760 पॉइंट के साथ आठवे स्थान पर हैं इसके साथ ही कोहली वन डे क्रिकेट में नंबर दो और टी च्वंटी में नंबर एक के बल्ले पास हैं बारत इंगलेंग के बीच इन दिनों टेस्ट सीरीज चल रही है जिसमें भारत दो शूनी से आगे चल रहा है सीरीज का चौथा टेस्ट मैच जो 8 दिसमबर से मुंबई में खेला जाएगा तो कोवली तीनों ही फॉर्मेट में शांदार रैंकिंग पर है और अब उनकी कोशिश रहेगी कि वो नंबर वन के खिलाडी बने तो अभी भी तो टेस्ट बागी है कुछ भी हो सकता है तेकरे एडी बिलाइव